हेलो एवरीवन, दृष्टि के Teaching Exams यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं हूं गीतांजलि शुक्ला। जैसा कि आप सभी जानते हैं, हम यहाँ DSSSB के एक खास सेगमेंट पर चर्चा कर रहे हैं। DSSSB में ध्यान रखिएगा, यानी दिल्ली अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड के सामाजिक विज्ञान खंड में जो Geography सेक्शन है, भूगोल का सेक्शन है, उससे जुड़े हुए कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उन टॉपिक्स को हम यहाँ चर्चा में लेकर आते हैं। ठीक है, ध्यान रखिएगा, यानी यह DSSSB के TGT के किस विषय से जुड़ा हुआ है, भूगोल विषय से जुड़ा हुआ है। आपके सिलेबस में यानी आपके पाठ्यक्रम में भूगोल के जो टॉपिक दिए हुए हैं, उन टॉपिक्स में से वे कौन से छोटे-छोटे टॉपिक हैं, वे कौन से कंसेप्ट्स हैं जो समझना आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जिनके बारे में जानना आपके लिए इंपॉर्टेंट है, उन कंसेप्ट को हम यहाँ समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो इससे पहले हमने लगातार कई इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर चर्चा की है, जैसे चर्चा किया है जैसे ब्रह्मांड की उत्पत्ति, कि ब्रह्मांड की उत्पत्ति कैसे हुई है। हमने समझा है गैलेक्सी के बारे में, आकाश गंगा के बारे में। आकाश गंगा के साथ साथ हमने यह भी देखा कि और कितने प्रकार की कैसे अलग-अलग क्षेत्र में आकाश गंगाएं हो सकती हैं। ठीक है, आकाश गंगा के साथ ही हमने निहारिकाओं के बारे में पढ़ा था और निहारिकाओं के अगले क्रम में हम जैसे ही आकाश गंगा के बाद आगे जिन क्रमों में हमने चर्चा की उसमें तारे का जन्म, तारे का विकास, यह भी शामिल था। ठीक है, तारे की मृत्यु के पश्चात और उसके आसपास जब सुपरनोवा का विस्फोट होता है तो कैसे वहां पर न्यूट्रॉन तारा का जन्म होता है, यह भी हमने देखा था। जिसे हमने खगोलीय पिंडों की एक सीरीज में शुरू किया कि खगोलीय पिंड कौन-कौन से होते हैं, उनकी डेफिनेशंस क्या हैं और उन खगोलीय पिंडों को किन आधारों पर समझा जा सकता है। ठीक, जिसमें हमने न्यूट्रॉन तारा, ब्लैक होल, इन सभी के बारे में चर्चा किया। अब आगे हम किन बारे में किसके बारे में चर्चा करने वाले हैं, आगे हम किन टॉपिक्स को पढ़ेंगे, तो आज हम खगोलीय पिंडों की ही उसी श्रृंखला में भाग दो पर चर्चा करेंगे, जो कुछ और खगोलीय पिंड हमारी आकाशगंगा में मौजूद हैं, हमारे ब्रह्मांड में मौजूद हैं, उन खगोलीय पिंडों को हम किन नामों से जानते हैं, वे खगोलीय पिंड अपने किन किन विशेषताओं के आधार पर अलग हो सकते हैं, इनके बारे में हम आज जानने की कोशिश करेंगे। ठीक है, यानी खगोलीय पिंडों की यह दूसरी सीरीज होगी जिसमें हम पढ़ेंगे किसके बारे में। सबसे पहले हम आज जानेंगे तारामंडल के बारे में कि तारामंडल क्या है, और तारामंडल को समझने के लिए हम थोड़ा सा समझेंगे तारे के बारे में या तारा के बारे में। ठीक है, आज हम फिर दूसरा क्रम जो होगा हमारा जिसके बारे में हम पढ़ेंगे वह होगा क्षुद्र ग्रह।
कि क्षुद्र ग्रह क्या हैं। क्षुद्र ग्रहों के बारे में जानने की कोशिश करेंगे, इन्हें समझने की कोशिश करेंगे। फिर हम समझेंगे, ध्यान रखिएगा, धूमकेतु के बारे में कि आखिर धूमकेतु क्या होते हैं, ये कैसे खगोलीय पिंड हैं। ठीक, धूमकेतु के बाद जो हमारा अगला क्रम होगा जिसके बारे में हम समझेंगे वह है होगा उल्का पिंड। उल्का पिंड क्या होते हैं, इनका निर्माण कैसे होता है, ठीक है, इसे समझने की कोशिश हम करेंगे। देखिए, पहला है तारामंडल। जब हम आ, आसमान में शाम को जैसे ही सूर्यास्त होता है तो देखते हैं तो हमें बिंदु के रूप में टिमटिमाती हुई आकृतियां दिखाई देती हैं। ध्यान रखिएगा, जब हम आकाश में, आसमान में शाम के वक्त देखते हैं तो हमें टिमटिमाती हुई बिंदु आकृतियां दिखाई देती हैं, है ना। और वे कुछ आकृतियां, या आप कह सकते हैं वे टिमटिमाती हुई बिंदु आपको आकाश में जो दिखाई देते हैं, जो प्रकाशित होते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? उन्हें हम स्टार कहते हैं, उन्हें हम तारे कहते हैं। ठीक है, अब ध्यान रखिएगा ये क्या है? ये स्टार है, ये तारे हैं। तारों का अपना खुद का प्रकाश होता है। तारे और ग्रह में दरअसल यही अंतर है, ध्यान रखिएगा, क्योंकि तारे क्या है, हमने क्या पढ़ा था, नाभिकीय संलयन की क्रिया इसमें चलती रहती है भीतर। नाभिकीय संलयन की क्रिया से हाइड्रोजन हीलियम में परिवर्तित होता रहता है, जिससे बहुत अधिक ऊष्मा निकलती है, ऊष्मा की उत्पत्ति होती है, ऊष्मा विमुक्त होती है, जिस वजह से जो तारे हैं वे क्या होते हैं, प्रकाशवान होते हैं। इनका अपना प्रकाश होता है, इन गैसीय पिंडों का अपना प्रकाश होता है। ठीक है, तो स्टार के बारे में बारे में खास बात क्या है कि इनका अपना प्रकाश होता है, ये अपने प्रकाश से प्रकाशित होते रहते हैं, इस वजह से आसमान में वे आपको टिमटिमाते हुए नजर आते हैं। टिमटिमाने का क्रम, हालांकि उसका रीजन अलग है, लेकिन ध्यान क्या रखिएगा कि इनका अपना प्रकाश होता है। अब एक और बात कि आपने आसमान में यह भी देखा होगा कि जो तारे टिमटिमा रहे हैं उन तारों की अपनी एक अलग आकृति भी पाई जाती है। अगर आप गर्मियों के दिनों में देखें तो एक खास तरीके का आपको आकार आकृति तारों को तारों की दिखाई देती है। ध्यान रखिएगा कि सूर्य भी एक तारा है। अब आप कहेंगे कि सूर्य एक तारा है, हमें सूर्य इतना बड़ा क्यों दिखाई देता है, जबकि हम आसमान में देखते हैं तो हमें और तारे बहुत छोटे दिखाई देते हैं। तो सूर्य हमें इसलिए इतना बड़ा दिखाई देता है क्योंकि सूर्य अन्य तारों की तुलना में पृथ्वी के ज़्यादा नज़दीक है। हम पृथ्वी में हैं और सूर्य हमारे नज़दीक है, किसकी तुलना में? अन्य तारों की तुलना में जो हम आसमान में देखते हैं। अब आप इसे ऐसे समझिए कि यदि आप अपने पास एक फुटबॉल रखते हैं और एक फुटबॉल आप एक या दो, आप ध्यान रखिए, या तो 50 मीटर के डिस्टेंस में आपने 100 मीटर के डिस्टेंस में दूसरा क्या रख दिया, फुटबॉल रख दिया। अब आप पास से, यहाँ से जहाँ आप खड़े हैं, आपने एक फुटबॉल पास में रखी और दूसरी 50 और 100 मीटर के डिस्टेंस पे रख दी, मान लीजिए। अब आप बताइए कि आपको कौन सी फुटबॉल की आकृति ज़्यादा बड़ी दिखाई देगी?
जो आपके नजदीक रखी हुई है। इसी वजह से सूर्य आपको ज्यादा बड़ा दिखाई देता है, उसका प्रकाश आपको ज्यादा समझ में आता है, उसकी लाइट आपको ज्यादा समझ में आती है, है ना। क्यों? क्योंकि सूर्य की पृथ्वी से ज्यादा नजदीकी है अन्य तारों की तुलना में। सूर्य पृथ्वी से ज्यादा पास में है अन्य तारों की तुलना में, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, यदि आपसे पूछा जाए कि सूर्य और पृथ्वी के मध्य कितना डिस्टेंस है, तो लगभग पंद्रह करोड़ किलोमीटर, लगभग पंद्रह करोड़ किलोमीटर किलोमीटर यानी पृथ्वी, यानी सूर्य पृथ्वी के बीच में, सूर्य पृथ्वी से कितना दूर है? सूर्य पृथ्वी से पंद्रह किलोमीटर दूर है। ध्यान रखिएगा, लगभग पंद्रह, पंद्रह करोड़ किलोमीटर दूर है। अब एक और तारा है जो पृथ्वी के दूसरे नंबर पर सबसे निकट है। ध्यान रखिएगा, सबसे नजदीक क्या है? सूर्य पृथ्वी से। फिर दूसरे नंबर पर जो तारा सूर्य के बाद पृथ्वी के नजदीक है उसे प्रॉक्सिमा सेंटोरी कहते हैं। प्रॉक्सिमा, ध्यान रखिए, सेंटोरी, उसका नाम है प्रॉक्सिमा सेंटोरी। प्रॉक्सिमा सेंटोरी का डिस्टेंस पृथ्वी से कितना है कि आप चार लिखेंगे और चार के बाद आप तेरह बार शून्य लिखिए। तेरह बार जब आप शून्य लिखेंगे, इतने, ध्यान रखिएगा, किलोमीटर, यानी प्रॉक्सिमा सेंटोरी की डिस्टेंस आप सोचिए इतने किलोमीटर है, जबकि यह दूसरे नंबर पर पृथ्वी से दूर स्थित तारा है। पहले नंबर पर पृथ्वी के सबसे नजदीक क्या है? सूर्य। फिर उसके बाद जो क्रम है पृथ्वी से दूर जाने के क्रम में दूसरे नंबर पर है प्रॉक्सिमा सेंटोरी। आप सोचिए कि दूसरे नंबर का तारा इतनी दूर पर है, तो फिर ये बाकी तारे जो हमें छोटे-छोटे आसमान में दिखाई दे रहे हैं ये तो और भी ज्यादा डिस्टेंस पर हैं, ठीक है। यही कारण है कि हमें सूर्य आकार में बड़ा दिखाई देता है, नजदीक दिखाई देता है। क्यों? क्योंकि वो ज्यादा नजदीक स्थित है अन्य तारों की तुलना में, ठीक। अब यही तारे जो हमें आसमान में दिखाई देते हैं, ये तारे आपस में एक आकृति बनाते हैं और एक ही नहीं कई प्रकार की आकृतियां देखने को मिलती हैं। और यही आकृतियां जो एक निश्चित व्यवस्थित ढंग से हमें दिखाई दिखाई पड़ती हैं। खास तौर पर ध्यान रखिए, इन आकृतियों का अपना एक महत्व है, इन आकृतियों की अपनी एक व्याख्या है, इन आकृतियों की अपनी एक सुंदर छवि है, ध्यान रखें। तो इस वजह से इसे क्या कहा जाता है? तारा मंडल कहा जाता है। तो जब आपसे पूछा जाए कि तारामंडल क्या है, इसकी एक खास डेफिनेशन पूछी जाए तो ध्यान रखिए, तो आपको क्या बताना है कि पहचाने जाने योग्य आकृतियां, यानी कोई भी ऐसी आकृति जिसे आप पहचान सकते हैं, यानी पहचाने जाने योग्य आकृतियों के समूह को आप क्या कहेंगे? तारामंडल कहेंगे।
पहचाने जाने योग्य तारों की आकृतियों आकृतियों के समूह को के समूह को तारामंडल कहते हैं। के समूह को क्या कहते हैं? तारामंडल कहते हैं। अब एक बात आपको क्या ध्यान रखना है कि जब, जैसे हम सभी जानते हैं कि जब हम ट्रेन की यात्रा करते हैं, रेलगाड़ी से यात्रा करते हैं, तो, तो जिस दिशा में ट्रेन आगे बढ़ रही होती है, पेड़ पौधे आसपास के जो ट्रेन के बाहर है वे हमें विपरीत दिशा में या पीछे हुई पीछे छूटते हुए दिखाई देते हैं, समझ में आते हैं। ट्रेन आगे बढ़ी, आपने देखा कि पेड़ पीछे छूट रहे हैं लगातार, सड़क पीछे की ओर जा रही है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि आप विपरीत दिशा की ओर जा रहे हैं, पेड़ जहां है ट्रेन उसके विपरीत दिशा की ओर जा रही है। ठीक ऐसा ही होता है सूर्य पृथ्वी के साथ भी। क्योंकि हम सभी जानते हैं कि पृथ्वी क्या करती है, पश्चिम से पूर्व की ओर घूम रही है, साढ़े तेईस डिग्री एक तो झुकी हुई है और अपने अक्ष से, और यह पश्चिम से पूर्व की ओर घूम रही है। ठीक है, ऐसे में जो तारामंडल गति करते हैं या तारे गति करते हैं, वे किस तरीके से हमें समझ में आते हैं? वे पूर्व से पश्चिम की ओर गति करते हुए समझ में आते हैं। ठीक है, पृथ्वी की गति के विपरीत हमें तारे पूर्व से पश्चिम की ओर गति करते हुए प्रतीत होते हैं, गति करते हुए समझ में आते हैं, यानी तारों की गति पूर्व से पश्चिम दिशा की ओर होती है। ठीक है, जो हमारे आसपास वायुमंडल है, ध्यान रखें, खासतौर पर हम बात करेंगे हमारे सौर मंडल की, तो सौर मंडल में जो तारे मंडल हमें देखने को मिलते हैं या हमारे आसपास जो आकाशगंगा है उसमें जो हमें तारे दिखाई देते हैं, वे उनकी अपनी एक खास आकृति है, ये अलग-अलग आकृति में पाए जाते हैं। सबसे महत्वपूर्ण तारामंडल जिसके बारे में हम जानते हैं वह है ग्रेट बियर। ध्यान रखें, <clears throat> ग्रेट बियर एक बड़े भालू की आकृति उसमें देखने को मिलती है, लेकिन कुछ आसपास के छोटे-छोटे तारे हैं जो आपको दिखाई नहीं देंगे। इस, इस खास आकृति में ध्यान रखें, ग्रेट बियर की आकृति की बात हम कर रहे हैं, आपको कुछ इस तरीके से तारे दिखाई देंगे और इसे ही आपस में कनेक्ट करके इस तरीके से आकृति बनाई जाती है। ये बड़ी सी कलछी आपने देखी होगी, उसकी आकृति ग्रेट बियर की आकृति है। ठीक है, अब ऐसे ही अन्य आकृतियां भी हैं, जैसे आपने एक बिगड़े हुए या विकृत डब्लू की आकृति देखी होगी, उस तारामंडल को कैसियोपिया कहते हैं। ध्यान रखिएगा, कैसियोपिया।
ये डब्लू, इस आकृति को या इस तारामंडल को क्या कहते हैं? कैसियोपिया। तो तारे आपस में मिलकर एक सुंदर आकृति बनाते हैं और इस आकृति को हम पहचान सकते हैं, इस वजह से इन्हें हम क्या कह देते हैं? तारामंडल कह देते हैं। इन आकृतियों के समूह को हम क्या कहते हैं? तारामंडल। ध्यान रखिएगा, इसमें आकृतियों में तारों के समूह मौजूद होते हैं, आकृतियों के इनके समूह मौजूद होते हैं, बहुत सारे तारे मिलकर ही तारामंडल का निर्माण करते हैं। ठीक है, ये थी कुछ इंपॉर्टेंट बात जो कि तारामंडल से जुड़ी हुई थी। एक और खास बात आपको क्या ध्यान रखना है, जो तारा स्थिर नजर आता है, अमूमन आपने अपने दादा परदादाओं या आसपास जो भी बड़े लोग हैं उनसे सुना होगा कि एक उत्तरी तारा स्थित है, जिसे उत्तरी या उत्तर दिशा का तारा कहते हैं, जिसे हम ध्रुव तारे के रूप में जानते हैं। ध्रुव तारे को उत्तर दिशा के तारे के रूप में क्यों जाना जाता है? क्योंकि यह उत्तर दिशा की ओर स्थित है और आमतौर पर ऐसा माना जाता है कि आसमान में एक तारा है जो स्थिर है। शेष तारों को क्या कहा जाता है कि पूर्व से पश्चिम की ओर गति करते हैं, लेकिन जो ध्रुव तारा है वह क्या है? आसमान में स्थिर प्रतीत होता है। क्यों ध्रुव तारा आसमान में स्थिर प्रतीत होता है? क्योंकि यह पृथ्वी के इस हिस्से में स्थित है, जो पृथ्वी का अक्ष है, क्योंकि पृथ्वी यह है, मान लीजिए इसका अक्ष है, यह घूर्णन अक्ष है। घूर्णन अक्ष के यह बिंदु घूर्णन करते हुए यदि यहाँ पहुंच सकता है, ये बिंदु घूर्णन करते हुए यहाँ पहुंच सकता है, यह बिंदु घूर्णन करते हुए यहाँ पहुंच सकता है, लेकिन यहाँ पर इस अक्ष में स्थित जो भी बिंदु है वो वहीं स्थिर रहेंगे। तो उत्तरी ध्रुव के आसपास होने की वजह से इसे ध्रुव तारा कहा जाता है। और ध्रुव तारा उत्तर दिशा का क्या है? सूचक है। पहले के जमाने में जब दिशा सूचक नहीं हुआ करते थे तब ध्रुव तारे को देखकर दिशा का पता लगाया जाता था कि यह चमकीला तारा जो हमें दिखाई दे रहा है ध्रुव तारा है और यह दिशा क्या है? उत्तर दिशा है। तो आपको क्या ध्यान रखना है कि जो आप ग्रेट बियर की आकृति देखते हैं, ग्रेट बियर की आकृति में दो स्टार्स को मिलाते हुए जो रेखा सीधी खींची जाती है उसके सामने आपको ध्रुव तारा दिखाई देगा। ये खास बात है इन तारों की और ये हमने समझने की कोशिश की किसे? तारामंडल को। ठीक है, अब हमारी जो दूसरी आकृति है होगी वह है क्षुद्र ग्रह। हमें जानना है अब क्षुद्र ग्रह के बारे में। क्षुद्र ग्रह के बारे में कुछ गिनी चुनी बातें हैं जो आपको ध्यान रखना है। सबसे इंपॉर्टेंट बात कि जब हम सौर मंडल की बात करते हैं, हमारे सौर मंडल में यानी सूर्य के साथ आठ ग्रह, क्षुद्र ग्रह, खगोलीय पिंड, ये सभी चीजें मौजूद हैं जिसमें धूमकेतु आदि शामिल शामिल हो जाते हैं, उपग्रह भी शामिल हो जाते हैं, क्योंकि उपग्रह क्या है, ग्रह के चक्कर लगाते हैं, ये सभी सौर मंडल के हिस्से हैं, सौर मंडल के भाग हैं। अब आपको क्या ध्यान रखना है, क्षुद्र ग्रह कहाँ पर हैं। क्षुद्र ग्रहों की यदि हम बात करें तो ये मंगल और बृहस्पति के बीच हैं। मंगल और बृहस्पति, बृहस्पति के बीच, मंगल और बृहस्पति के बीच जो आकृतियां स्थित हैं, एक खास पट्टी के रूप में स्थित हैं, जो सूर्य की परिक्रमा कर रहे हैं, वही क्षुद्र ग्रह कहलाते हैं। तो ध्यान रखिएगा, मंगल तथा बृहस्पति की जो कक्षाएं हैं उन कक्षाओं के बीच एक अंतराल मौजूद होता है। मान लीजिए यह सन है, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल और फिर एक पट्टीनुमा आकृति है जहां पर क्षुद्र ग्रह हैं, उसके बाद फिर बृहस्पति। तो मंगल और बृहस्पति के बीच में क्षुद्र ग्रहों की एक पट्टी मौजूद है ऐसे ही, और वह भी सूर्य की क्या कर रही है, परिक्रमा कर रही है, उन्हें ही क्षुद्र ग्रह कहा जाता है। मंगल बृहस्पति के बीच जो अंतराल मौजूद है उस पट्टी में स्थित क्षुद्र पिंडों को ही क्या कहा जाता है, छोटे छोटे पिंडों। ये छोटे छोटे पिंडों का क्या है, समूह है, इनकी एक पट्टी पट्टी बनी हुई है, इसे क्या कहा जाता है, क्षुद्र ग्रह कहा जाता है। ये ही क्या है, क्षुद्र ग्रह हैं, ध्यान रखिएगा, ये क्या है, क्षुद्र ग्रह। ठीक है, तो ये सारी चीजें आपको क्या करनी है, ध्यान रखनी है। ये एक पट्टी है जो कि इनको घेरे हुए है सूर्य को, ठीक है, ये आपको इंपॉर्टेंट बात है। आप क्षुद्र ग्रह के बारे में खास बात क्या है कि आप इसे जो बड़े टेलीस्कोप होते हैं, बड़े दूरदर्शक होते हैं, उन्हीं की सहायता से ही देख सकते हैं, ये आसानी से आपको दिखाई नहीं देंगे। ठीक है, यदि आपको क्षुद्र ग्रहों की इमेज देखनी हो तो आप ये जो इमेज देख पा रहे होंगे सौरमंडल की, सौरमंडल की इमेज में देखिए पृथ्वी है, पृथ्वी के बाद मंगल और यह है बृहस्पति। बृहस्पति आकार में बड़ा ग्रह है, तो बृहस्पति और मंगल के बीच में देखिए छोटी सी जो आपको पट्टी दिखाई दे रही होगी, काफी चौड़ी है यह पट्टी, और इसमें जो छोटे छोटे पिंड दिखाई दे रहे होंगे यही क्षुद्र ग्रह है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब क्षुद्र ग्रह के बाद जो अगली आ, अगली शब्दावली है वह है धूमकेतु। तो हम थोड़ा धूमकेतु के बारे में भी समझने की कोशिश करते हैं। देखिए नाम क्या है, धूमकेतु। ठीक है, धूमकेतु के बाद अगला क्रम ठीक इसी का धूमकेतु के बाद आएगा, इसी में पुच्छल तारा। धूमकेतु के साथ साथ हम पुच्छल तारे को भी समझने की कोशिश करेंगे। धूमकेतु के बारे में खास बात क्या है कि यह हमारे सौरमंडल का ही हिस्सा है। जो सन है यानी सूरज है, सूरज के आसपास धूमकेतु अत्यंत परवलयाकार या अत्यंत परवलीय कक्षा में सूर्य की यह परिक्रमा करता है। यह जो धूमकेतु है वह परवलीय, अत्यंत परवलीय यानी बहुत अधिक परवलीय, तो यह अत्यंत परवलीय कक्षाओं के रूप में सूर्य की परिक्रमा करता है। सूर्य की परिक्रमा ये करते हैं, यही धूमकेतु कहलाते हैं। खास बात क्या है कि सूर्य के, इनके सूर्य के आसपास जो परिक्रमण काल है, काल है इनका, वह बहुत अधिक होता है।
इनका सूर्य के सापेक्ष, सूर्य के आसपास जो परिक्रमण काल है, परिक्रमण काल है, यह बहुत अधिक होता है। इनका परिक्रमण काल क्या होता है, बहुत अधिक। क्यों बहुत अधिक होता है इसे भी समझिए। जब आप इतना बड़ा परवलय के रूप में सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करेंगे, यानी सूर्य से आपकी दूरी बहुत अधिक है, इतनी अधिक परवलय दूरी होने की वजह से ही इनका परिक्रमण काल क्या होता है, बहुत अधिक होता है, ज्यादा होता है अन्य पिंडों, अन्य ग्रहों, अन्य उपग्रहों की तुलना में। ठीक है, अब धूमकेतु के बारे में खास बात कि जो धूमकेतु होते हैं, मान लीजिए पिंड है, ठीक है, इस धूमकेतु के जो सिर की बात करें तो ये क्या होते हैं, इनके सिर चमकीले होते हैं। इनके सिर क्या होते हैं, चमकीले होते हैं। धूमकेतु के बारे में ही ये सारी चर्चाएं, ध्यान रखिएगा। इनके सिर क्या होते हैं, चमकीले होते हैं, लेकिन इनकी लंबी पूंछ होती है। अब इनकी पूंछ लंबी क्यों होती है इसे हम समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, जो धूमकेतु है यह पिंड है और यह सूर्य के चारों ओर परिक्रमा कर रहा है। जैसे ही ये सूर्य के नजदीक आएगा, देखिए यहाँ पर सूर्य के नजदीक आ रहा है, सूर्य के नजदीक आने की वजह से ये पिंड क्या हो रहा है, बहुत ती, तीव्र गति से गर्म होगा। बहुत तीव्र गति से जब यह गर्म होगा, सूर्य के नजदीक, सूर्य का गुरुत्वाकर्षण है, गुरुत्वाकर्षण की वजह से सूर्य से अपनी ओर आकर्षित करेगा, जिस वजह से सूर्य के नजदीक जैसे ही आता है तो सूर्य के नजदीक आने के क्रम में, चाहे इस तरफ से या उस तरफ से, यह पिंड क्या होगा, सूर्य के नजदीक आएगा तो बहुत तीव्र गति से इसमें से प्रकाश निकलेगा। ध्यान रखें इसके बारे में खास बात क्या है कि जैसे ही ये सूर्य के नजदीक आता है, इसमें से बहुत तीव्र गति से गैस और गैसीय जो इसका, क्योंकि जो धूमकेतु है ये बर्फ, गैसों, धूल कणों से निर्मित पिंड है, धूल कणों से निर्मित पिंड है, ठीक है। तो जैसे ही यहाँ इसके नजदीक पहुंचेंगे तो इनका जो प्रकाश है वो पीछे की ओर क्या होगा, पीछे की ओर चलता हुआ जो ये प्रतीत हो रहा है आपको, यह पीछे की ओर आएगा, जिस वजह से यह इनकी पूंछ कहलाती है। इस वजह से इसे पुच्छल तारा भी कहा जाता है। ठीक, ये आपको ध्यान रखना है। तो सूर्य के जैसे ही ये समीप जाता है, इसकी पूंछ की जो आकार है, इसकी आकृति है, वह क्या होती है, बढ़ती जाती है। और खास बात क्या है कि इसकी जो पूंछ है वह हमेशा सूर्य से, जिस तरफ सन है, जिस तरफ सूर्य है, उससे परे यानी दूसरी ओर होती है। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। ये हमने बात की किसके बारे में, धूमकेतु के बारे में। समय समय पर निश्चित अंतराल में आपको धूमकेतु दिखाई देंगे, यानी दृष्टिगोचर होते हैं अलग अलग अंतराल में, अलग अलग समय पर। अभी तक अमूमन ध्यान रखें, जो धूमकेतु के बारे में संकल्पना वह है क्या कि हमेशा आपको धूमकेतु दिखाई नहीं देंगे, लेकिन अंतराल में, एक निश्चित समय के अंतराल में आपको धूमकेतु दिखाई देते रहेंगे। अभी तक हेले का धूमकेतु काफी चर्चा में रहा है पृथ्वी में। जो हेले का धूमकेतु है, हेले का, उसके बारे में क्या कहा जाता है कि हेले का धूमकेतु इससे पहले वर्ष 1986 में पृथ्वी से देखा गया था। वर्ष 1986 में और यह छिहत्तर वर्षों में दिखाई देता है। तो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि अगले कितने, किस वर्ष में हमें वापस से हैले का धूमकेतु दिखाई देगा। ठीक है, छिहत्तर वर्ष बाद। चलिए धूमकेतु के बाद अब हम समझने की कोशिश करेंगे एक नई शब्दावली को, जो है उल्का पिंड। ठीक है, उल्का पिंड आपने सुना होगा अमूमन कि जो उल्का पिंड है वो पृथ्वी पर गिरा, आसपास प्रभावित हुई, हलचल हुई। ठीक है, उल्का पिंड दरअसल है क्या? देखिए, रात के समय जब भी आप आकाश को देखते हैं और आकाश यदि साफ है, ठीक है, और चंद्रमा भी नहीं है, तो कभी-कभी आपने क्या देखा होगा कि रात को आकाश में एक चमकीला प्रकाश दिखाई दे रहा है, चमकीली सी आपको धारा दिखाई देती है, चमकीली सी आपको, मान लीजिए आकाश है, आकाश में एक आपको चमकीली सी बहुत तीव्र उठती हुई धारा दिखाई देगी और अमूमन इस धारे को हम क्या कहते हैं? टूटता हुआ तारा। हम कहते हैं टूटता हुआ तारा। वही टूटता हुआ तारा ही क्या है? धूमकेतु है। आपने जो आसमान में आप अपने वायुमंडल के ऊपर जैसे ही रात्रि के समय चंद्रमा की गैर मौजूदगी में आप जो यह तीव्र गति से उठती हुई प्रकाश की किरण देखते हैं, प्रकाश की एक धारा देखते हैं, यही क्या है? यही उल्का पिंड है, यही उल्का पिंड या उल्काएं हैं। इन्हें हम शूटिंग स्टार के रूप में भी जानते हैं। टूटते हुए तारे के साथ साथ इसे हम शूटिंग स्टार के रूप में भी जानते हैं, शूटिंग स्टार। अब ये शूटिंग स्टार हमें कैसे दिखाई देते हैं, जिन्हें हम उल्का कह रहे हैं? देखिए, सामान्य शब्दों में यदि हम कहें तो ये क्या है? एक छोटे छोटे ये पिंड हैं। ये क्या है? एक छोटा सा या छोटा क्या है? पिंड है। और ये किससे बना है हम सभी जानते हैं, ये गैस के पिंड होते हैं, ठीक, गैसीय पिंड है। और उल्काओं के बारे में एक खास बात कि जब ये गैसीय पिंड वायुमंडल में प्रवेश करते हैं तो वायुमंडल में जैसे प्रवेश करते हैं तो वायुमंडल में इनका घर्षण होगा, है ना। वायुमंडल में प्रवेश करने के साथ ही इन पिंडों का क्या हो रहा है? घर्षण हो रहा है। ये पिंड क्या फील करते हैं? घर्षण फील कर, फील करते हैं। तो जैसे ही ये पिंड वायुमंडल में प्रवेश करते हैं उनमें घर्षण फील होता है, घर्षण देखने को मिलता है। तो बहुत तेज तीव्र गति से प्रवेश के साथ घर्षण की वजह से इनकी जो चाल है वह बहुत अधिक उच्च हो जाती है, अति उच्च, अति उच्च चाल और अत्यधिक घर्षण, अति उच्च चाल और अत्यधिक घर्षण की वजह से ये जो पिंड आपको गैसीय रूप में दिखाई दे रहे थे, इन पिंडों में क्या होगा? ज्वलनशील या तप्तता प्रकाशित होगी। यानी घर्षण के कारण ये पिंड क्या हो जाएंगे? तप्त हो जाएंगे, ये पिंड ज्वलनशील हो जाएंगे।
ठीक है, तो ध्यान रखिएगा ये पिंड क्या हो जाएंगे, तप्त या ज्वलनशील। और जैसे ही ये पिंड तप्त होंगे, ध्यान रखिएगा ये तप्तता बहुत जल्दी शीघ्र ही समाप्त भी हो जाती है, बहुत जल्दी शीघ्र ही यह जो तप्तता है वह क्या हो जाएगी, समाप्त हो जाएगी। इस वजह से जैसे ही आप देखते हैं कि ये स्टार बहुत तीव्र तीव्र गति से यह पिंड चमकता हुआ ऊपर की ओर जाता है और जाकर समाप्त हो जाता है, तो हम क्या कहते हैं, टूटता हुआ तारा है। ऐसा नहीं है, दरअसल यह उच्च चाल की वजह से वायुमंडल में घर्षण के कारण जैसे ही अंदर जाता है वह तप्त हो जाता है, तप्त होकर जल उठते हैं और जल उठने के बाद क्या होता है, थोड़ी ही देर में इनकी चमक जो है वह समाप्त हो जाती है। लेकिन यह चमक कैसे समाप्त होती है, यह चमक दरअसल वाष्पित हो जाती है। आसपास जो वायुमंडल मौजूद है उसमें यह चमक समाप्त हो जाती है। ठीक है, तो ध्यान क्या रखना है, इस वजह से कह देते हैं हम इसे शूटिंग स्टार। इस वजह से हम इसे क्या कहते हैं, शूटिंग स्टार। तो चमक चमकीली जो धारी हमें प्रकाश में, आकाश में दिखाई देती है, प्रकाश की चमकीली धारी बहुत कम समय के लिए होती है, बहुत कम समय के लिए ही हमें यह दिखाई देती है। आपको कुछ इमेजेस दिखानी है, जैसे हमने क्षुद्रग्रहों वाली इमेज देखी थी। दूसरी इमेज आप ध्यान रखिएगा, देखिए ये सन है, सूर्य है, ये है धूमकेतु। धूमकेतु जैसे ही सूर्य के नजदीक आता है, पीछे प्रकाश की ओर इसकी पूंछ बन जाती है, इसे हम क्या कहते हैं, पुच्छल तारा कह देते हैं। और एक और इमेज है, ये है उल्का पिंडों की इमेज। ठीक है, उल्का पिंडों के बारे में, जो उल्का पिंड हम अभी पढ़ रहे हैं, उल्का पिंडों के बारे में खास बात क्या है, ध्यान रखिएगा कि कहा जाता है कि कुछ उल्का पिंड जो बहुत बड़े होते हैं, बहुत भारी होते हैं, ये तो छोटे थे, समाप्त हो गए, वाष्पित हो गए वायुमंडल में आते ही घर्षण के साथ। लेकिन कुछ उल्का पिंड बहुत बड़े होते हैं और अमूमन ऐसा कहा जाता है कि उनकी पृथ्वी की पृथ्वी से टकराने की संभावना बढ़ जाती है। तो हमने ऐसी घटनाएं भी सुनी ही होंगी, है ना। तो जिनकी आकृति बहुत बड़ी है, समा, सामान्यतः ध्यान रखिएगा, वह क्या होते हैं, बहुत तीव्र गति से या पूर्णतः वाष्पित नहीं हो पाते घर्षण की वजह से बीच में वायुमंडल में, तो ऐसा कहते हैं कि पृथ्वी में आ जाएंगे, पृथ्वी पर आ जाएंगे या पृथ्वी पर उन उल्का पिंडों के पहुंचने की संभावना क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। तो वैज्ञानिक पता करते हैं, दरअसल ध्यान रखिए उल्का पिंडों की जो मदद से वैज्ञानिक ये पता करते हैं कि कोई पिंड कैसे बना है, पूरा आसमान कैसे बना है। ठीक है, तो कहीं ना कहीं ये शोध के भी विषय होते हैं, ध्यान रखिएगा। जो भी इंपॉर्टेंट टर्म थी, जो इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी थी, शब्दावलियाँ थी जो आपको जानना ज़रूरी था, जिन्हें समझना आपके लिए ज़रूरी था, उन्हें हमने समझने की कोशिश की, उनके बारे में हमने डिटेल से जानने की कोशिश की कि ये सारी चीज़ें क्या हैं। ठीक है, मिलेंगे हमारी अगली वीडियो में जो आपसे जुड़ी होगी, किससे संबंधित होगी, क्योंकि हमने ये सारी छोटी छोटी चीज़ें जान ली। अब हम पढ़ेंगे सौर मंडल के बारे में। सौर मंडल में जो ग्रह हैं उन ग्रहों के बारे में कि ये ग्रह कौन कौन से हैं, इनकी सूर्य की परिक्रमण गति में इन्हें कितना समय लगता है, सूर्य के आसपास की परिक्रमण गति, और साथ ही वे अपने अक्ष में भी क्योंकि घूम रहे हैं, उनकी अपनी परिक्रमण गति, घूर्णन गति क्या है, इसे हम समझने की कोशिश करेंगे हमारी अगली वीडियो में। तब तक आप पढ़ते रहिए, रिवीजन करते रहिए। शुक्रिया।